हेलो एवरीवन, आज लाई हूँ आपके लिए मिक्स दाल मखनी की रेसिपी। होटल या रेस्टोरेंट में मिलने वाली उड़द दाल की मखनी तो आप लोगों ने बहुत बार खाई होगी। आज बनाते हैं अपने घर पर मिक्स दाल से दाल मखनी। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर दाल बनाने के लिए मैं ले रही हूँ वन थर्ड कटोरी राजमा दाल, वन थर्ड कटोरी उड़द दाल, वन थर्ड कटोरी मसूर दाल। दाल में पानी डालकर दाल को अच्छे से साफ़ कर लें। दाल को कम से कम दो तीन पानी से साफ धो लें। दाल को मैंने यहाँ पर अच्छे से धो लिया है। दाल को पकाने के लिए दाल को अब प्रेशर कुकर में डालें। दाल को पकाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ साढ़े तीन गिलास पानी। दाल में पानी दाल के हिसाब से मैनेज कर लें। अब डाल रही हूँ मैं इसमें आधी चम्मच नमक, जिससे दाल जल्दी से गल जाएगी। फिर हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची तोड़कर डालें, एक दालचीनी का टुकड़ा डालें। तो इनको पहले डालने से यह दाल के साथ अच्छे से पक जाता है। दाल में इनका जो फ्लेवर होता है वह अच्छे से आ जाता है। अब प्रेशर का ढक्कन बंद करके दाल को गैस में रखकर धीमी आंच में पाँच छः सीटी लगाकर दाल को पका लें। दाल को मैंने यहाँ पर पाँच छः सीटी लगाकर दाल को पका लिया है। अब दाल को यहाँ पर चेक कर लेते हैं तो दाल यहाँ पर अच्छे से पककर तैयार हो गई है। अब दाल पर तड़का लगाने की करते हैं तैयारी। गैस में कढ़ाई रखकर तेल और बटर को गरम कर लें। तेल और बटर यहाँ पर अच्छे से गरम हो गया है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें एक तेज पत्ता तोड़कर डालें, दो लौंग, जावित्री के दो टुकड़े। इन खड़े मसालों को आप ज़रूर डालें, इनको स्किप ना करें, इनसे दाल का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें एक बड़ी प्याज बारीक चॉप करी हुई। प्याज को चलाते हुए तब तक पका लें जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन कलर की ना हो जाए। प्याज को चलाते हुए मैंने यहाँ पर अच्छे से पका लिया है और प्याज में हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर भी यहाँ पर आ गया है। अब प्याज यहाँ पर पककर तैयार है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें दो टमाटर की प्यूरी। अब डाल रही हूँ मैं इसमें एक टुकड़ा अदरक का कद्दूकस किया हुआ, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच देगी मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर। फिर मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। मसालों को मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें थोड़ा सा नमक। नमक हमने दाल को पकाते समय भी डाला था, इस चीज़ को ध्यान में रखकर नमक डालें। फिर मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। फिर थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को तेल छोड़ने तक पका लें। मसाले यहाँ पर अच्छे से पक गए हैं और मसालों में ऊपर तेल भी छूट गया है। मसाले भी यहाँ पर अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं। अब डालेंगे हम उबली हुई दाल। दाल अगर ज़्यादा गाढ़ी लगे तो दाल में गर्म पानी डालकर इसको थोड़ा सा पतला करें, ज़्यादा पतला ना करें क्योंकि दाल मखनी थोड़ी थिक अच्छी लगती है। मैं यहाँ पर दाल में पानी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि दाल को उबालते समय मैंने दाल को बीच में चेक करते हुए दो गिलास पानी और ऐड कर लिया था। अब डाल रही हूँ मैं इसमें आधी चम्मच चीनी से, जो दाल मखनी में हल्की सी मिठास आती है और दाल का टेस्ट बढ़ाती है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें क्रीम। क्रीम डालने के बाद दाल को अच्छे से मिक्स कर लें और दाल को एक दो उबाल आने तक दाल को अच्छे से पका लें। दाल में अच्छा सा उबाल यहाँ पर आ गया है और दाल यहाँ पर पक कर तैयार हो गई है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डालें। दाल मखनी हमारी यहाँ पर बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। इस मिक्स दाल मखनी को आप रोटी के साथ खाएँ या चावल के साथ खाएँ या परांठे के साथ खाएँ, या दाल मखनी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो आप भी अपनी फैमिली के लिए इस दाल मखनी को ज़रूर बनाएँ। गर्मा गर्म दाल मखनी को आप बटर क्रीम डालकर सर्व करें। आज की रेसिपी आप लोगों को मेरी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। फिर मिलेंगे और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग भी अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।